हेलो एवरीवन, आज हम लेकर आए हैं रीजनिंग के एक नए वीडियो को। इसमें हम रीजनिंग के कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। ऐसे प्रश्न जो किसी भी कंपटीशन एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं और जिनको हल करने में काफ़ी समय वेस्ट होता है। तो ऐसे प्रश्नों को हल करने की आज हम बहुत आसान ट्रिक भी देखेंगे, जिसके सहायता से हम प्रश्न को बिना पेन उठाए कुछ ही सेकंड में सॉल्व कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा ये आज का वीडियो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। और वीडियो को अधिक से अधिक लाइक एवं शेयर ज़रूर करें। और अगर आपने अभी तक रीजनिंग के पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में रीजनिंग के जो वीडियो है उनकी playlist की लिंक दी गई है, वहाँ से आप वो सारे वीडियो देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा ये वीडियो। इसमें सबसे पहला प्रश्न हमारे पास दिया है, नीचे चार संख्याएं दी गई है जिनमें से तीन किसी प्रकार से समान है और एक भिन्न है, कौन सी संख्या अलग अन्य से अलग है? तो हमें क्या बताना है, ये जो चार संख्याएं नीचे चार ऑप्शन में दी है इनमें से तीन तो किसी प्रकार से समान है लेकिन एक भिन्न है, वो भिन्न वाली हमें बताना है कि कौन सी वाली भिन्न है। तो अब सबसे पहले हम पहले ऑप्शन को यहाँ पे देखते हैं। पहले ऑप्शन में हमारे पास संख्या दी है 100 और 10। तो अब ये 100 और 10 में आपस में क्या रिलेशन नज़र आ रहा है? तो अगर हम देखें तो 10 का यदि हम स्क्वायर करते हैं, 10 का यदि हम क्या करते हैं स्क्वायर करते हैं तो कितना बन जाता है, वो 100 बन जाता है। यानी कि यहाँ पे एक संख्या का स्क्वायर दूसरे के बराबर है। अब दूसरी संख्या में यदि हम देखें दूसरे ऑप्शन में, तो अब दिया है पैंसठ और 8। अब यहाँ अगर यही नियम हम लगा के देखें कि 8 का क्या करें हम स्क्वायर, तो 8 का स्क्वायर तो कितना होता है, 64 होता है, लेकिन यहाँ पे 64 नहीं दिया है बल्कि कितना दे रखा है, पैंसठ दिया हुआ है, यानी कि यहाँ पे स्क्वायर नहीं करा हुआ है, यानी ये अलग दिख रहा है हमें अभी तो। अब हम तीसरे ऑप्शन को देखते हैं। फिर तीसरे ऑप्शन में अगर हम देखें तो 11 और 121 दिया है। तो अगर हम 11 का स्क्वायर करते हैं तो 11 का स्क्वायर कितना होता है, 121 होता है, यानी कि यहाँ पे भी स्क्वायर किया गया है जिसे पहले ऑप्शन में किया गया था। अब हम चौथे ऑप्शन को भी देख लेते हैं। चौथे ऑप्शन में हमारे पास संख्या दी है एक और बारह, तो यहाँ पे भी यदि हम बारह का स्क्वायर करते हैं तो बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस ही होता है, यानी कि यहाँ भी एक संख्या का स्क्वायर दूसरे के बराबर आया। तो ये भी पहले और तीसरे ऑप्शन जैसा ही है, यानी यहाँ पे हमें कौन सा ऑप्शन थोड़ा अलग लग रहा है, वो है ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि ऑप्शन नंबर बी में आठ का जब हमने स्क्वायर किया तो चौंसठ आता है, लेकिन यहाँ पे दिया है पैंसठ, यानी कि ये बाकी से भिन्न है, बाकी से अलग है, इसलिए यहाँ पे हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी वाला ही हमारा यहाँ पे राइट आंसर होगा। तो ऑप्शन नंबर बी जिसमें पैंसठ और आठ संख्या दी है वो हमारा यहाँ पे राइट आंसर है। तो इस प्रकार से ये प्रश्न हमारा यहाँ पे सॉल्व हुआ। अब देखते हैं हम अगले प्रश्न को। दूसरा प्रश्न है अब हमारे पास, प्रश्न दिया है, दी गई समरूपता के आधार पर दिए गए विकल्पों में से नहीं दिया गया संख्या युग्म बताइए। तो अब हमारे पास यहाँ पे संख्या दी है एक और फिर क्या दिया है, एक दिया है। तो एक एक यानी कि ये एक जिस प्रकार से एक से संबंधित है उसी प्रकार पंद्रह से संबंधित पंद्रह से संबंधित संख्या कौन सी होगी। तो सबसे पहले अगर हम इस एक और एक को देखें तो एक और एक यानी कि वह की वही संख्या यहाँ पे लिखी हुई है। अब अगर हम यहाँ पे पंद्रह लिखा हुआ है तो हम इस प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह भी अगर पंद्रह लिखने की सोचें तो पंद्रह हमारे पास ऑप्शन में कहीं भी नहीं दिया है, यानी कि पंद्रह तो हम नहीं लिख सकते। अब यहाँ पे ये एक वैसा का वैसा नहीं लिखा गया है, यानी कि इसमें क्या हुआ होगा, या तो एक का स्क्वायर किया गया होगा, क्योंकि एक का स्क्वायर कितना होता है, एक ही होता है, तो आगे वाले एक का स्क्वायर करके पीछे वाला एक आया। या ऐसा हो सकता है कि आगे वाला एक का क्यूब करा हो, यानी कि घन करा हो, तो कितना आएगा, तो भी एक ही आएगा। तो यहाँ पे अगर हम इसी प्रकार का नियम पीछे वाली संख्या के लिए लगाएं, यानी कि पंद्रह के लिए, तो हम जानते हैं कि पंद्रह का अगर स्क्वायर करें तो पंद्रह का स्क्वायर कितना होता है, दो सौ पच्चीस होता है। तो पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस होता है, दो सौ पच्चीस यहाँ हमारे पास ऑप्शन नंबर ए में दिया भी है, पर हम क्यूब भी करके देख लेते हैं कि पंद्रह का क्यूब कितना होता है। तो अगर हम दो सौ पच्चीस में पंद्रह का गुणा करें तो अब जो हमारे पास संख्या आएगी उस वो संख्या इन चारों ऑप्शन में दी हुई संख्या से बड़ी होगी, इसलिए यहाँ पे पंद्रह का क्यूब तो किया नहीं गया होगा, यानी कि पंद्रह का स्क्वायर ही हुआ होगा। तो पंद्रह का स्क्वायर वाली संख्या कौन सी है, दो सौ पच्चीस, यानी कि यहाँ पे हमारे पास कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा, दो सौ पच्चीस वाला ये जो ऑप्शन दे रखा है हमारे पास यहाँ पे, ये बिल्कुल राइट हो जाएगा।
तो यहाँ पे सिर्फ सिंपल सी बात समझने की ये है कि एक का स्क्वायर एक लिखा हुआ होगा। इसी प्रकार यहाँ पे हमें क्या करना है, पंद्रह का भी स्क्वायर करके संख्या को लिख देना है। तो पंद्रह का स्क्वायर यानी कि पंद्रह को हम दो बार लिखें और आपस में गुणा करें तो कितना हो जाएगा, दो सौ पच्चीस हो जाएगा। तो ये दो सौ पच्चीस ही हमारा यहाँ पे राइट आंसर है। तो ये प्रश्न भी हमारा यहाँ पे सॉल्व हुआ। अब अगले प्रश्न के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।